नीचा जम्दावादी एक पसाडू रंडंगी उबन मजी उशे होई बले खाले किस्सा तो यापने कताये नीचा जम्दावादी अबावाद अलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बेक टू माई चैनल और आज मैं आया हूं हैपी स्रीट जो के लॉगारण पे खुला है पहले ये खाऊ-खली हुआ करती थी और फिर इसको रिनुवेट करके अभी हैपी स्रीट नाम दिया है कुछ दिन पहले ही ये जगा चालू हुई है यहां अपने चलते हैं और चेक करते हैं यहां जगा कैसी है एम्बेंस कैसा है और खाना यहां पर कैसा मिलता है तो यह है एपी स्रीट जो कि लॉगारण पर खुली है करीब 8 करोड के खर्चे पर यह जिका रेनोवेट होके नई बनी है इस वीडियो में मैं आपको क्विक्ली बत बहुत ही अलग चीज ट्राइ की है तेस्ट की है वह भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं तो वीडियो को पूरा देखेगा लास्ट तक अगर आप स्किप करेंगे तो हो सकता कुछ मिस्स कर जाएंगा अ तो जैसा कि आप देख सकते है के लेवड साइट जो है वह वह फूरी लाइन रखी और राइट साइट बैठने के लिए इंतिजाम किया हूआ है तो आप इधर आप आ रहे हो तो खाने के साथ टाइम पास भी काफी अच्छा हो जाता है और टू विलर पर आओके तो काफी सही रहेगा ने तो ट्राफिक में फस जाओके पूर विलर में आओ तो और यह जो फूट्रग है ओडी पी जया इधर मैंने वो चीज़ त्राही करी है जो पहले मैंने सुनी को आपको भी नहीं पता होगा विलर तो यह जो पाइनेपल कट कर रहे है भाई मैं शाब यह कोई सेंडविच के लिए नहीं हो रहा है यह फैं पाइनेपल दोसा जो कि यहां पर मैंने डेस्ट किया काफी अलग चीज़ लगी और यह सिफ एमदबाद में मिल सकता है 140 रुपीज रेट है इसका सो मैं आपको यह टेस्ट करके इसका रिव्यू देने वाला हूँ अभी तो यह है चीज पाइनेपल डोसा और यह सिफ एम्दाबाद में मिल सकता है जैसा कि आप जानते ही हो के एम्दाबाद में चीज पाइनेपल का बहुत जादा क्रेस है तो अब डोसे में भी चीज और पाइनेपल आ गया है यह है यहां के उडी पूट रख लेगे तो चलिए में टेस्ट करके देखता हूं यह कैसा है पाइनेपल का टेस्ट काफी जाता है यह आपको रेगुलर टेस्ट जैसा तो नहीं लगेगा लेकिन अगर आपको आ रहे हों तो एक बार चलिए से ट्राइग कीजिए तो अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और आप मुझे कमें करके भी बता सकते हैं मैं अम्दावाद में फूद और ट्रावल रिलेटेड वीडियो बना के डालता रहता हूं तो आप वो भी एक बार चेक कर सकते हैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाबाए